किसान मित्रों नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel agriculturetechnicandsolutions में। मैं वी के शर्मा आज फिर हाजिर हूँ नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तो आज का टॉपिक है विभिन्न फसलों में प्रमुख पोषक तत्वों की कमी के लक्षणों की पहचान करना। किसान मित्रों, जब हम कोई फसल बोते हैं तो उसमें कुछ पोषक तत्वों की कमी हो जाती है जिसको कि फसल प्रदर्शित करती है, परंतु हमारे किसान भाइयों को जानकारी ना होने के कारण वो पहुँच जाते हैं पौधा लेकर के दुकानदार के पास। दु-, दुकानदार उनको कई तरह के प्रोडक्ट सजेस्ट करता है, परंतु मूल समस्या का समाधान नहीं होता। तो हम आज की वीडियो में यही समझने का प्रयास करेंगे कि अमुक पोषक तत्वों की कमी के क्या लक्षण हैं। ए, किसान भाइयों, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें कि ये वीडियो बहुत ही ज्ञानवर्धक है और आपको आज समझाने का प्रयास करेंगे कि अगर पोषक तत्वों की कमी हो जाती है तो हमारी पैदावार किस प्रकार से, अ, कम हो जाएगी। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखें।
किसान मित्रों, क्या आपको पता है कि हमारी फसल की बढ़वार के लिए कितने पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? मित्रों, हमारी फसलों को अच्छी ग्रोथ के लिए चार प्रकार के तत्वों की आवश्यकता होती है, जिसमें पहला प्राकृतिक तत्व होते हैं, दूसरा प्रमुख पोषक तत्व होते हैं, तीसरा गौण पोषक तत्व होते हैं और चौथा सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं। अब बात करेंगे फ्री टू एयर यानी प्राकृतिक तत्वों की। तो प्राकृतिक तत्वों में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं, जो कि पौधा प्राकृतिक रूप से प्राप्त कर लेता है। बात करेंगे प्रमुख पोषक तत्व, जिनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, ये ज़मीन में भी होते हैं, परंतु इन्हें हमारे किसान बंधु फर्टिलाइज़र के रूप में भी उपयोग करते हैं, जिसमें डीएपी, एनपीके और यूरिया का इस्तेमाल करते हैं। गौण पोषक तत्व, इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर तीन तरह के तत्व पाए जाते हैं। सूक्ष्म पोषक तत्व, जिसमें zinc, manganese, iron, boron, copper और मोलिब्डेनम। किसान मित्रों, इसके साथ साथ भी कुछ अन्य पोषक तत्वों की जरूरत होती है, परंतु पौधों की बढ़वार के लिए वो इतने आवश्यक नहीं होते। अब बात करेंगे प्रमुख पोषक तत्वों में नाइट्रोजन के बारे में। किसान मित्रों, नाइट्रोजन की कमी से पौधे हल्के हरे रंग के या हल्के पीले रंग के हो जाते हैं, पौधे बोने रह जाते हैं तथा पुरानी पत्तियाँ जल्दी पीली पड़ जाती हैं। अनाज वाली फसलों में पत्तियों का पीलापन अग्रभाग से शुरू होकर मध्य स्राव तक फैल जाता है। किसान मित्रों, अब बात करेंगे फास्फोरस की कमी से क्या लक्षण होते हैं।
किसान मित्रों, फास्फोरस की कमी से पत्तियाँ छोटी रह जाती हैं तथा पौधे का रंग गुलाबी होकर गहरा हरा हो जाता है। बात करेंगे पोटेशियम की कमी की क्या लक्षण हैं। तो किसान मित्रों, पौधों की पत्तियों का रंग पीला और पत्तियों के किनारे कटे फटे से प्रतीत होने लगते हैं। अब बात करेंगे कैल्शियम की कमी के क्या लक्षण हैं। किसान मित्रों, पौधों की कोपलें सबसे पहले प्रभावित होती हैं तथा देर से बालियाँ निकलती हैं, जैसे मक्के के नाले चिपके रह जाते हैं। अब बात करेंगे मैग्नीशियम की कमी के क्या लक्षण हैं। तो किसान मित्रों, मैग्नीशियम की कमी से पत्तियों के किनारों का रंग गहरा हरा और मध्य सिराओं का भाग सुनहरा हो जाता है। किसान मित्रों, अब बात करेंगे सल्फर की कमी के क्या लक्षण हैं। सल्फर की कमी से पत्तियाँ और सिराओं सहित हरे गहरे से पीले रंग की में बदल जाते हैं और बाद में वो सफ़ेद हो जाती हैं। किसान मित्रों, बात करेंगे प्रमुख पोषक तत्वों में, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व आते हैं, जिसमें सबसे पहले बात करते हैं जिंक की। किसान मित्रों, सामान्य तौर पर जिंक की कमी से पत्तियों का रंग कांसे की तरह हो जाता है और पत्तियाँ की हरीतिमा गायब हो जाती है। किसान मित्रों, बात करेंगे मैंगनीज की कमी की वजह से क्या लक्षण होते हैं। तो मैंगनीज की कमी का से पत्तियों का जो रंग है वह धूसर या लाल धूसर हो जाता है, जबकि पत्तियों की सिराओं का रंग जो है हरा ही बना रहता है। अब बात करते हैं लोहा या आयरन की कमी से क्या लक्षण प्रतीत होते हैं। किसान मित्रों, लोहा की कमी से सिराओं का रंग हरा ही रहता है, जबकि पत्तियों का मध्य और अग्रभाग पीला हो जाता है। पत्तियों का भूरा धब्बा या मृत ऊतक के लक्षण भी दिखाई देने लगते हैं। अब बात कर रहे हैं बोरान। बोरान जो तत्व होता है उसकी कमी से भी कई तरह के लक्षण प्रतीत होते हैं, जिसमें पौधों के ऊपरी भाग या कोपलों का रंग सफ़ेद या हल्के भूरे रंग का हो जाता है। बोरान की कमी से फलों का फटना तथा कंद वाली फसलों में कंदों का फटना भी एक मुख्य कारण होता है। अब बात करेंगे मोलिब्डेनम की। किसान मित्रों, मोलिब्डेनम की कमी से नई पत्तियाँ सूख जाती हैं, मध्य सिराओं को छोड़कर पूरी पत्ती सूखे हरे धब्बे दिखाई देते हैं और पत्तियाँ समय से पहले ही पक जाती हैं, यानी प्रौढ़ हो जाती हैं।
तो किसान मित्रों, ये थे हमारी फसलों में होने वाले प्रमुख पोषक तत्वों की कमी के लक्षण। किसान मित्रों, अगर आप ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको कोई समस्या है, आपकी खेती में कोई समस्या आ रही है किसी भी प्रकार की, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ कि अगली वीडियो आप किस सब्जेक्ट पर चाहते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।